तो I can have unlimited epiphany के एपिसोड टू में हमने देखा था बायमो अनलिमिटेड इफेनी को यूज करके पागोडा के फोर्थ फ्लोर तक लाइट अप कर देता है, लेकिन बायमो डीमन रेस के बाई किंगतियान का सन होता है, इसलिए ट्रू डिसाइपल बायमो को सिंगवान सेक्ट में एंटर नहीं करने देते हैं। तभी बायमो अपने सारे इफेनी को यूज करके पागोडा के सेवन फ्लोर तक लाइट अप कर देता है और ये देखकर पूरा शेंगवान सेक्ट शौक हो जाता है। वहीं एल्डर शैन और सुई बायमो को सेक्ट में एंट्री देने की बात करते हैं, लेकिन तभी वहाँ सेंगवान सेक्ट के फर्स्ट एल्डर आ जाते हैं और बोलते हैं बायमो के फादर बाई किंगतियान एक क्रिमिनल था और बायमो भी एक लोमड़ी निकलेगा, हमें इसे सेक्ट में एंट्री नहीं देना चाहिए। अब एपिसोड थ्री। ब्रदर शैन और सुई, हालांकि सेवन फ्लोर स्टनिंग है पर ये अभी तक उस पॉइंट तक नहीं पहुंच पाया है जहां सेंगवान सेक्ट इसे छोड़ देंगे और यही आखिरी डिसीजन है। और तभी बायमो अपने एनर्जी को यूज करके पागोडा के एट फ्लोर को भी लाइट अप कर देता है, जिसे देखकर वहां खड़े ट्रू डिसाइपल शौक हो जाते हैं और सिस्टर you बोलती है क्या। वहीं एल्डर शैन और शुई भी शौक रह जाते हैं और बोलते हैं एट फ्लोर, हाँ the eight floor, ये वही पीयरलेस जीनियस है जो नाइन्थ फ्लोर से बस एक स्टेप दूर है। और एल्डर शैन खुश होते हुए बोलते हैं मुझे विश्वास नहीं हो रहा है कि इस बच्चे का पोटेंशियल अभी तक खत्म नहीं हुआ है। वहीं बायमो का इफेनी सिस्टम ओपन होते हुए बोलता है ट्रू डिसाइपल शिमे you के एनवी से आपको एक इफेनी पॉइंट मिलता है, साथ ही वैंग फैंग के एनवी से आपको एक और इफेनी पॉइंट मिलता है। और शिमे यू का नाम सुनकर बायमो मनी मन बोलता है ये तो वही ट्रू डिसाइपल है जिसने मुझे इन चारों ट्रू डिसाइपल्स में से सबसे ज्यादा टारगेट किया है। इस वक्त सिर्फ वही है जो मुझसे जेलस है, ऐसा लगता है किसी कारण से ये मुझे हेट करती है और मुझे पता नहीं है। साथ ही सिस्टर you उसे बहुत गुस्से से देख रही होती है। और वहीं फर्स्ट एल्डर मनी मन बोलते हैं पागोडा के एट फ्लोर को लाइट अप करना तो थोड़ा डिफिकल्ट है, मुझे नहीं पता कि अर्थ के वैन में उन लोगों को इसके बारे में पता चल सकता है। फिर हमें ज्वालामुखी के इलाकों का सीन दिखाया जाता है जहां एक मास्टर बैठकर मेडिटेशन कर रहे होते हैं और उनसे कुछ एनर्जीज भी निकल रही होती है, पर तभी उनकी आंखें खुल जाती है और वो बोलते हैं एट्थ फ्लोर का जीनियस लास्ट टाइम ये दस हजार साल पहले अपीयर्ड हुआ था, ये बड़े अफसोस की बात होगी अगर ये नाइन्थ फ्लोर पे एंटर नहीं कर पाया और मेरे डाव में पास होना डिफिकल्ट हो जाएगा, मेरा डाव बहुत लोनली है। और तभी हमें एक पैलेस के अंदर का सीन दिखाया जाता है जहाँ सेंगवान सेक्ट के एंसेस्टर्स मेडिटेशन कर रहे होते हैं। तभी उनमें से एक की आंखें खुल जाती है और वो बोलते हैं एट्थ फ्लोर का लाइट अप हो चुका है। तभी उनमें से दूसरे शौक होते हुए बोलते हैं मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि सेंगवान सेक्ट के इस बार के डिसाइपल्स के भर्ती में कोई इतना जीनियस भी हो सकता है। और उनमें से तीसरा बोलते हैं मुझे ये डिसाइपल चाहिए। इसके बाद हमें सेंगवान सेक्ट का सीन दिखाया जाता है जहाँ से दूर पहाड़ों में एक तेज रोशनी आसमान को छू रही होती है, जिसे देखकर डिसाइपल असेसमेंट के कंटेस्टेंट में से एक बोलता है ये माउंटेन्स के खाली इलाकों में इतना बड़ा हलचल क्यों हो रहा है। उस तरफ एंसेस्टर्स रहते हैं जो लगातार ऐसे ही जागते रहते हैं, उन्होंने जरूर इन यांग पागोडा के एट्थ फ्लोर के लाइट अप को फील किया होगा। जब तक ये सेंगवान सेक्ट को अट्रैक्ट करने के लिए इनफ है तब तक फर्स्ट एल्डर मेरे साथ कुछ नहीं कर सकते हैं। वहीं फर्स्ट एल्डर गुस्से से मनी मन बोलते हैं एंसेस्टर्स के आने के पहले मुझे बायमो को मारना होगा, नहीं तो मुझे चांस नहीं मिलेगा। और तभी वो बायमो पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ने लगते हैं, पर तभी एल्डर शैन और सुई उन्हें रोकते हुए बोलते हैं, फर्स्ट एल्डर आप क्या कर रहे हैं, एंसेस्टर को इसके बारे में पता चल चुका है, अब ये इम्पॉसिबल है। और फर्स्ट एल्डर उन दोनों को धक्का दे देते हैं और बायमो मनी मन बोलता है, ये ओल्ड मैन अभी भी गिव अप नहीं करना चाहता है। और तभी फर्स्ट एल्डर बायमो से बोलते हैं, मैं तुम्हें ब्लेम करता हूँ, मैं तुम्हें बाय किंग तियान का सन होने के लिए ब्लेम करता हूँ। और वो उस पर अटैक कर देते हैं। और तभी पागोडा का नाइन्थ फ्लोर भी लाइट अप हो जाता है, जिसके कारण बायमो फर्स्ट एल्डर के अटैक से एक प्रोटेक्शन लेयर से बच जाता है, जिसे देखकर वहाँ खड़े कंटेस्टेंट बोलते हैं, हे भगवान, पागोडा का नाइन्थ फ्लोर भी लाइट अप हो चुका है और इन यांग पागोडा बायमो को ऑटोमेटिकली प्रोटेक्ट कर रहा है। ये तो बहुत अद्भुत है, सेंगजवान सेक्ट ने एक मॉन्स्टर को प्रोड्यूस किया है। और तभी बायमो फर्स्ट एल्डर को चिढ़ाते हुए बोलता है, ओल्ड मैन चलो आ जाओ, जिसे सुनकर फर्स्ट एल्डर गुस्सा हो जाते हैं और बोलते हैं, क्या ओल्ड मैन, और बायमो पर अटैक कर देते हैं। और तभी सेंगजवान सेक्ट के एंसेस्टर्स आसमान में फॉर्मेशन बनाते हुए अपीयर हो जाते हैं, जिसे देखकर वहाँ खड़े कंटेस्टेंट बोलते हैं, ये तो सेंगजवान सेक्ट के एंसेस्टर्स है। एंसेस्टर्स इस ग्राउंड में बहुत सालों से अपीयर नहीं हुए थे, पर इस बार तो तीन तीन एंसेस्टर्स अपीयर हो गए। और तभी वहाँ खड़े सभी एल्डर्स और ट्रू डिसाइपल्स उनको ग्रीट करने लगते हैं। और तभी उनमें से पहले एंसेस्टर बोलते हैं, पागोडा का नाइन्थ फ्लोर लाइट अप हो चुका है और होली सन अपीयर हो चुका है। और वहीं जो भी पागोडा के नाइन्थ फ्लोर को लाइट अप करता है वो सेंगजवान सेक्ट का कंटेम्प्रेरी होली सन बन जाता है। तभी उनमें से दूसरे एंसेस्टर बोलते हैं, क्या तुम लोगों को नहीं पता कि कितने सालों से सेंगजवान सेक्ट के पास कोई भी होली सन नहीं था। फिर तीसरे एंसेस्टर फर्स्ट एल्डर से बोलते हैं, क्या तुम्हें नहीं पता कि होली सन तुमसे ऊपर होते हैं, तो तुम्हारा होली सन पर अटैक करने का क्या इंटेंशन था। तभी फर्स्ट एल्डर उन्हें ग्रीट करते हुए बोलते हैं, शांत हो जाइए एंसेस्टर, मैं बस थोड़ी देर के लिए एंग्री था क्योंकि बायमो एक डीमन रेस का सन है। तभी पहला एंसेस्टर फर्स्ट एल्डर से बोलते हैं, तुम पहला ऑफेंडर हो, तो तुम अब से एक फर्स्ट एल्डर के पोजीशन से रिमूव किए जाते हो और अब से तुम एक ऑर्डिनरी एल्डर हो। और फर्स्ट एल्डर उन्हें ग्रीट करते हुए उनकी बात मानते हैं। फिर एंसेस्टर्स बोलते हैं, अब असेसमेंट एग्जाम को कंटिन्यू करो, होली सन के उत्तराधिकारी सेरेमनी कल सेंगजवान सेक्ट में होगा। और तभी वो लोग वहाँ से डिसअपियर हो जाते हैं। और फिर से हमें ज्वालामुखी में बैठे मास्टर को दिखाया जाता है और वो खुशी से बोलते हैं, नाइन्थ फ्लोर लाइट अप हो चुका है, मैंने ये सही देखा, पागोडा का नाइन्थ फ्लोर लाइट अप हो चुका है, अब मैं अकेला नहीं हूँ। और वो जोरों से हंसने लगते हैं। फिर हमें सेंगजवान साइड का सीन दिखाया जाता है जहाँ बायमो एल्डर शैन और सुई को ग्रीट करते हुए thank you बोलता है और एल्डर शैन और सुई भी बायमो को ग्रीट करते हैं और बोलते हैं होली सन पोलाइट है। और तभी फर्स्ट एल्डर बोलते हैं, अभी तक होली सन का सेरेमनी नहीं हुआ है, ये अभी तक होली सन नहीं बना है। फिर वो एल्डर शैन और सुई को बोलते हैं, आप लोग हमेशा जल्दी में रहते हैं। तभी बायमो उनसे बोलता है, मुझे नहीं पता कि आपको मेरे फादर से क्या परेशानी है, लेकिन ये बेहतर होगा कि आप मुझसे पंगा ना ले। जिसे सुनकर फर्स्ट एल्डर गुस्सा हो जाते हैं और एल्डर शैन और सुई उन्हें पकड़ लेते हैं और तभी फर्स्ट एल्डर वहाँ से चले जाते हैं। फिर एल्डर सुई बायमो से बोलते हैं, होली सन हम लोग आपको पहले टेम्पल में लेके जाएंगे। और फिर वो लोग भी वहाँ से जाने लगते हैं और बायमो ली गुया के पास जाते हुए बोलता है, अब तुम मेरे बारे में क्या सोचती हो। वहीं ली गुया गुस्से से आग बबूला हो रही होती है। बायमो मनी मन मुस्कुराते हुए बोलता है, अगर ली गुइया ने मुझे अपना एनवी कंट्रीब्यूट नहीं किया होता तो मैं नाइन्थ लेवल तक नहीं पहुंच पाता। ली गुइया सिंपली मेरे लिए एक मनी गिविंग किड है, आशा है कि वो हमेशा मुझसे एनवी रहे। पर तभी ली गुइया उसके तरफ आते हुए एक अच्छे इंप्रेशन से देखने लगती है और बायमो के फैनी सिस्टम में एक वर्शिप प्लस पॉइंट हो जाता है। और बायमो हैरान होते हुए मनी मन बोलता है, क्या ये अब मेरी दिमाग से पैदल फैन बन चुकी है। और इसके बाद ट्रू डिसाइपल असेसमेंट टेस्ट को कंटिन्यू करते हैं और लिस्ट को देखते हुए बोलते हैं नेक्स्ट है चैंपियन how का सन लीमू। और थोड़ी देर में ही लीमू पागोडा के सिक्स्थ फ्लोर तक लाइट अप कर देता है। और ट्रू डिसाइपल बोलते हैं लीमू ने इन यांग पागोडा के सिक्स्थ फ्लोर तक लाइट अप कर दिया है। वहीं लीमू खुश होते हुए बोलता है मैंने सिक्स्थ फ्लोर तक लाइट अप कर दिया, मैंने वैंगफेंग को पीछे छोड़ दिया। पर बाकी कंटेस्टेंट्स का ध्यान उस पर नहीं होता है और वो आपस में बात कर रहे होते हैं कि क्या बायमो ने चीट किया है। और दूसरा कंटेस्टेंट बोलता है मुझे लगता है ये पॉसिबल हो सकता है, आखिरकार उसके फादर बाइकिंग तियान है, नहीं तो पागोडा के नाइन्थ फ्लोर को लाइट अप करने के लिए बहुत सारे जीनियस की हेल्प लगती। और फिर दूसरा कंटेस्टेंट बोलता है मुझे नहीं लगता है, आखिरकार एंसेस्टर्स भी अवेक हो गए हैं, तो चीटिंग करना पॉसिबल कैसे हो सकता है। वही लीमू वहाँ खड़ा उनकी बातें सुनकर आग बबूला हो जाता है और बोलता है ये लोग मुझ पे अटेंशन क्यों नहीं दे रहे हैं, मैं चैंपियन how का सन हूँ और मैंने वैंगफेंग को पीछे भी छोड़ दिया, ये सब बायमो के कारण ही हो रहा है, वो एक डीमन रेस का सन क्यों है। और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पे खत्म होता है।